कोरोना के बढ़ रहे संक्रामन के बीच खृस्ति समाश के आने वाले क्रिस्मस परव को इश्वर्ज भी कोरोनो की गाइडलाइन के आधिन मनाने की लिए फादर ध्वारा अपिल की गई है 25 डिसंबर को खृस्ति समाश के सबसे बड़े परवन नाता लियाने की क्रिस्मस का परवा बनाये जाने वाला है जहां गड़ो द्राश्य है कि फते गंज सहीत हरे के चल्च में इसकी तमम तैयारिया की जा रही है फते गंज विस्तर में आये हुए चल्च को डेकोरेशन करते हुए रंग बे रंगी लाइट से सजाय गया है तो ही चल्च के अंदर भी श्रिंगार करने के साथ लोगों द्वारा अपने गरों को भी सजाय गया है क्रिसमस परवा को उटसाबून माहोल में मनाने के लिए इन दिनों बाजारों में भी खरीदारी का माहोल बना है तो वहीं बढ़ रहे कोरोना के संक्रमन और ओमिक्रोन की बढ़ रही देश्चत के बीच इश्वर्ज भी सरकार द्वारा तमाम गाइडलाइन के आधिन परवा मनाने के लिए सुचना ही दी गई है फतिगंज मिस्तर में आई हुए फतिगंज के चर्च के फादर वैसे रेव सेम्यूल सुवातिक द्वारा इश्वर्ज भी लोगों को अपने गरों में रहे कर और कोविड-19 की गाइडलाइन का पालन करने के सार्थ चर्च में आग्मन करने के लिए अपिल की थी जा फ्रि प्रमेश्वन ने सहाईता की हमारे कहीं लोग भी मारे गये हैं इस रोग में लेकिन प्रमेश्वन ने हमको जिसको बचाया है हमारी प्रभू को स्तुति हो इसलिए एक क्रिश्वा स्तिवार मनाया जाएगा इसलिए चर्च में डेकोरेशन हो रहा है बाहर भी डेकोरेशन ह प्रिश्चन लोग यहां आएंगे 24 तारीक रात को हमारी English वर्शिप सर्विस होगी और 25 तारीक सुबह में गुजराती सर्विस होगी फिर 31 तारीक को रात को गुजराती में फिर से सर्विस होगी और 1st January नियुएर की सर्विस भी होगी लेकिन उसमें वर्शिप के लिए क्र अहुत लोग यहां आते हैं दर्शन के लिए तो वो भी आ सकते हैं लेकिन उनको भी DM पालंग करना पड़ेगा जैसे गवर्मेंट ने गाइडलाइन जारी की है उसी बताब से वो कम लोग आएंगे और इस्टंस रखेंगे और मास्ट पैनेंगे और यहां रिस्ट्रिक्शन ह होगा और कभी बन भी करना पड़ेगा इसलिए हमें सब ध्यान में रखना है हमारी सुपकामना है कि नाताल क्रिश्वस कुप अनन्दमाई बने और नयार साब सब के लिए सुखी बने प्रभू आपको आश्रिस दे मेरा नाम रेवरेंट सेमिल सुवार्तिक है